JTC Holidays प्रस्तुत करता है अलेपपी वर्चुल टूर। कोचीन से लगभग तिरपन किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह शहर अपने बैक्वाटर के लिए प्रसिद है जो कोचीन और कुमार कोम को उत्तर से जोडता है। बैक्वाटर और समुद्र के अलावा अलेपपी अपने पुराने मंदिरों, समुद्र में बहने वाली सरपीन नहरों, रंगीन लैगून, चावल के पेडों और 150 साल पुराने लाइट हाउस के लिए भी प्रसिद है। अलेपपी में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक कुटनाड बैक्वाटर्ज है। यह एक शांदार लैगून है, जो जीलों, नदियों, नहरों, दुन्द भरे पहाडों और अलोकिक परिद्रिश्यों की सुन्दर्ता से घिरा हुआ है। यह खुबसूरत चच 835 इस्वी में अपने अस्तित्व का पता लगाता है और इसकी घटनाओं, शुक्रवार की लिटूर्जी और शेक्षनिक संस्थानों के लिए जाना जाता है। यह एलेप्पी में सबसे लोकप्रिय संग्रहलयों में से एक है। त्रावनकोर के राजा, अनीजम धिरुनल मार्तंडा वर्माद्वारा अठारावी शताब्दी में निर्मित, कृषनापुरम पहलेस अपनी पुरानी वास्तुकला और कलात्मक भित्ती चित्रों के लिए क आल और सफेद रंग की पट्टियां पहने हुए तटिय पट्टी द्वारा एकांत का जश्न मनाने वाला एक विशाल टावय यह सबसे अच्छा याद दिलाता है। चमकती रेत, क्रिस्टल साफ पानी, खूबसूरत लहरें, करामाती सूर्योदे और सूर्यास्त, अलापुझा या एलिप्पी समुद्र तट को अलिप्पी में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक बनाता है। प्रतिष्ठित चच-16 वी शताब्दी में स्थापित किया गया था और पंद्रासो चौरासी में फादर जैकुमो फेनिकियों के तहट फिर से बनाया गया था, जो अपने स्पर्ष से लोगों को ठीक करने के लिए जाने जाते थे। अलापुझह या एलेप्पी से कुछ किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक गाव, करुमाडी या करुमदी अद्बुत अलापुझह पर्यटन स्थलों में से एक है जिसे खोजकरता पसंद करेंगे। अगर आप पूरी तरह से आराम करना चाहते हैं, तो मारारी बीच आप के लिए एक जरूरी जगह है। यह प्रसिद्ध चाच मई के महीने में बड़े उत्सव मनाने के लिए जाना जाता है। चाच अपने इसाई और गैर इसाई तीर्थ्यात्रियों के लिए भी लोकप्रिया है। पथिरमनल, जिसका अर्थ है, रात की रेट, वेम्बनाट जीर में अलापुझह के बैकवाटर पर स्थित एक छोटा जीर द्वीप है। यह सबसे खूबसूरत अलापुझह परियटन स्थलों में से एक है जिसे आप बिलकुल याद नहीं कर सकते। वेम्बनाट जील केरल की सबसे लंबी जील है और भारत की सबसे बड़ी जील भी है। अमबालोपुझह मंदिर एलेप्पी में घूमने के लिए सबसे पुरस्कृत स्थानों में से एक है। मंदिर केरल का सबसे पुराना क्रिश्न मंदिर है और भारत में भी सबसे पुराना है। जवाहरलाल नहरू की स्मृती में आयोजित यह नाव दोड किसी अन्य नाव रेसिंग गतिविधी के विप्रीत है जिसे आपने पहले देखा होगा। यह एलेप्पी में घूमने के लिए अनोखी जगहों में से एक है। मननार्सला श्री नागराज मंदिर जैसा की नाम से पता चलता है सापों को समर्पित एक मंदिर है। एलेप्पी के सबसे खूबसूरत हिस्से में स्थित एक शताबदी पुराना मंदिर यह आपके लिए मुलककल भगवती मंदिर है। सेंट कुरियाकोस एलियास चावरा का पैत्रिक घर यह भवन भी एक तीर थ्यात्री है। अब तक के सर्वश्रेष्ट अलेप्पी पर्यटन स्थलों में से एक चावरा भवन मानवता की सेवा करने का इरादा रखता है। एक स्वच समुद्ध तच जो मुक्त आत्माओं को आकर्शित करता है। अंधकार नाजी बीच उनकुछ अलापुझा पर्यटन स्थलों में से एक है जो हमेशा के लिए खूबसूरत है। पुनमाड़ अलेप्पी के पास स्थित एक भव्य जील है जहां आप प्राकृतिक सुन्दर्ता के बीच अपनी रोजमर्रा की सभी समस्याओं को पूरी तरह से भूल सकते हैं। अलेप्पी में घूमने के लिए पुन्नप्रा सबसे एकांत स्थानों में से एक है और यदि आप भगवान के अपने देश में एक शांत छुट्टी की योजना बना रहे हैं तो इस आकरशक छोटे से गाव का समुद्र तट एक आदर्श स्थान है। रेवी करुना करन संग्रहाले उन जगहों में से एक है जो आपको ऐसा महसूस कराता है जैसे आपको किसी दूसरी दुनिया में ले जाया गया हो। थोट्टा पली बीच अपने अनोखे समुद्र तटों के कारण एलेप्पी में घूमने के लिए सबसे दिलचस्प जगहों में से एक है इसमें जिर्कोनिया की उच्छ सामगरी के कारण यहां की रेत का रंग काला है। सबसे प्रसिद अलापुझहा पर्यटन स्थलों में से एक चैती कुलग्रा देवी मंदिर में भक्ती, आध्यात्मिक्ता और भक्ती की यात्रा शुरू करें। फ्लोटिंग मार्केट पहली बार आने वाले आगंतुकों के लिए एक अनूठा खरीदारी अनुभव है। एक सुन्दर डिजाइन, अलंकृत पत्थर की नककाशी और पुराने अवशेश हैं, जो सभी पूर्तगाली सभ्यता के प्रभाव का संकेत देते हैं। एलेप्पी में शिकारा नावें हाउस बोट की तुलना में छोटी और संकरी होती हैं, जिनमें 15 व्यक्तियों के बैठने की जगा होती है। जेटीसी हॉलिडेज प्राइवेट लिमिटेड, राजकोट, कॉन्टाक्ट, 968-789-5000 या 922-7600-890